Hi friends, welcome back to my YouTube channel live your fullest with Amita. Friends, ठंडियाँ आ गई हैं और ठंडियों का जो वेदर होता है, जो एटमॉस्फेयर की कंडीशन होती है, पर्सनली मुझे तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। और हम झारखंड में रहते हैं, यहाँ पे बहुत ना ज़्यादा ठंडी पड़ती है ना कम पड़ती है। एक अच्छे वेदर के साथ ठंडियों में अवेलेबल होता है variety of fruit and vegetable, जिससे खाने का मज़ा कई गुना बढ़ जाता है। बट इसी के साथ साथ शुरू होता है बालों का, स्किन का तरह तरह का प्रॉब्लम और ड्राई हेयर, डैंड्रफ वाले hair, static hair, itchy skin, dry skin और भी बहुत सारी समस्याएं जिनके लिए हमें प्रिपेयर रहना चाहिए। इसलिए मैं बॉडी लोशन में पहले से ही मिला के रख लेती हूँ ग्लिसरीन और बादाम रोगन शीरीन। मैं अपने हेयर ऑयल में भी डाल के रख लेती हूँ बादाम रोगन शीरीन की कुछ ड्रॉप्स और विटामिन ई के कुछ कैप्सूल की ड्रॉप्स, और रेगुलर इसे मसाज करती हूँ। हफ्ते में एक बार तो मसाज करनी चाहिए। ये हमारे यहाँ एंशिएंट टाइम से बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट माना गया है और ये वर्क करता है। और इसके साथ साथ दस दिन पंद्रह दिन में आप कोई भी एक हेयर मास्क यूज कर सकते हैं, जिसमें अलसी का मास्क भी बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। इसके अलावा मैंने अपने और सारे वीडियोज़ में बहुत तरह के मास्क के बारे में बताया है, आप कोई भी यूज कर सकते हैं जिससे बालों की क्वालिटी बनी रहती है, उनका शाइन बना रहता है, लस्चर बना रहता है और उनमें कोई भी प्रॉब्लम्स नहीं आती हैं। हेयर के साथ साथ हमें स्किन की भी, फेस की भी रेगुलर देखभाल करनी चाहिए। यहाँ पे मैंने एक फेस पैक बनाया है, आप उसको स्क्रब बोलिए, उपटन बोलिए, कुछ भी बोलिए, बट ये बहुत ही ज़्यादा वर्क करता है। और सारी चीज़ों को मिलाने के बाद मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा शुगर और दूध, और दूध एक्सफोलिएटर का काम करता है, शुगर मॉइस्चर को लॉक करता है, बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल इफेक्ट डालता है स्किन पे। और इसमें डालते हैं लेमन जूस कुछ ड्रॉप, और विटामिन सी ठंडियों के लिए एकदम जादू का काम करता है, आप खुद यूज करके देख सकते हैं। इन सारी चीज़ों को एक साथ मिलाने के बाद पैक बन गया और इस पैक को पूरे फेस पे अच्छे से अप्लाई कर लेते हैं और इसको छोड़ देंगे दस मिनट के लिए। दस मिनट बाद स्क्रबिंग करते हुए हम अपने फेस को ठंडे पानी से धुल लेते हैं। और ये है live result without any filter. और अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को जल्दी से एक लाइक करिएगा और ख़ूबसूरती के साथ एंजॉय करिए इन ठंडियों को। तब तक के लिए बाय।